लहसुन की कीमतों ने मालवा, निमाड़ सहित मध्य प्रदेश के किसानों को रुला दिया है। सबसे बड़े उत्पादक रतलाम, मंदसौर, नीमच, इंदौर की मंडियों में थोक में लहसुन 45 पैसे से एक रुपये प्रति किलो खरीदा जा रहा है। इससे गुस्साए किसानों ने लहसुन मंडी में लाना बंद कर दिया है। आठ दिन पहले जहाँ मध्य प्रदेश में इकसठ हजार क्विंटल लहसुन आया था, वहीं तेरह अगस्त को घटकर तीन हजार क्विंटल ही रह गया और इसकी एक बड़ी वजह त्योहार भी है। लेकिन दूसरी बड़ी वजह भाव न मिलने का भी एक कारण है, जिसकी वजह से किसान मंडी में माल नहीं ला रहे। और दूसरी इसमें बड़ी वजह यह भी बताया जा रहा है कि इस बार लहसुन का बम्पर उत्पादन हुआ है। साथ ही मौसम के कई का-, कारणों की वजह से इलाकों में लहसुन की फसल बिगड़ गई, इस कारण से खराब लहसुन के रेट्स नहीं मिल पाए। वहीं मालवा की पिपलिया की मंडी में जहां 8 अगस्त को अधिकतम भाव बासठ सौ एक रुपये क्विंटल रहा, तो वहीं न्यूनतम भाव इक्यावन रुपये क्विंटल देखने को मिला। इस अंतर से हम समझ सकते हैं कि खराब और अच्छे लहसुन की कीमतों में कितना बड़ा अंतर आ चुका है। जावरा मंडी तो और चौंकाती है, जहां एक दिन अच्छा लहसुन तेरह हजार चार सौ रुपये क्विंटल बिकता है, तो वहीं दूसरी तरफ लहसुन इकहत्तर रुपये किलो के भाव पर भी बिकता हुआ दिखाई दिया है। वहीं पिछले दिनों मध्य प्रदेश की मंडियों में दलोदा एक ऐसी मंडी है जहां एक किसान से पैंतालीस रुपए क्विंटल में लहसुन खरीद लिया गया, यानी 45 पैसे प्रति किलो। ऐसा करने वाली ये इकलौती मंडी नहीं। दलोदा के अलावा मनासा, मंदसौर, सैलाना, जावरा, सीहोर, सीतामऊ जैसी अनेक मंडियां ऐसी हैं जहां पर भाव 100 से लेकर 125 रुपए के आसपास देखने को मिला। यही किसानों के गुस्से की वजह भी बना। अब आप यह समझ गए होंगे कि जिस लहसुन की कीमत उसके आने जाने के भाड़े को भी नहीं निकाल पा रही, तो ऐसा लहसुन फिलहाल किसान मंडी में क्यों लाए। उससे ज्यादा बड़ा सवाल कि ऐसा लहसुन खरीदे कौन। आपको बता दें कि दरअसल ऐसा लहसुन अच्छे लहसुन के साथ मिक्स कर दिया जाता है और ये मुनाफे की तरकीब है। वहीं मिली जानकारी के मुताबिक इस तरह के लहसुन का इस्तेमाल गुजरात में भी होता है। इंदौर के लहसुन व्यापारियों का कहना है कि ऐसे लहसुन से गुजरात में पेस्ट व पाउडर बनता है और उसे सिंगापुर, मलेशिया, हांगकांग, जापान सहित कई देशों को निर्यात किया जाता है। दूसरा, इस बार गुजरात में भी लहसुन जमकर पैदा हुआ, ऐसे में भी वहां एमपी के लहसुन की डिमांड घट चुकी है। और वहीं किसानों का कहना है कि लहसुन खराब भी जल्दी होता है और उसके काला पड़ने का डर भी रहता है और साथ ही अधिकतर किसान ऐसे हैं जिनके पास स्टॉक करने की सुविधा नहीं है। ऐसे में मामूली खा-, खराबी की आशंका लगने पर तुरंत लहसुन को मार्केट में लाया जाता है और इसके बाद गेंद व्यापारी के पाले में चली जाती है और जिसका खामियाजा किसानों को भुगतना पड़ता है। Bureau report, market times TV.